Hey what's up guys, Anuj here और आज हम बनाने वाले हैं ये बहुत ही मॉडर्न लुकिंग न्यूज़ एप्लीकेशन जिसके अंदर आप लोग न्यूज़ देख सकते हो। बेसिकली यहाँ पर आप लोगों के पास एक ऊपर नैव बार होगा जिसके ऊपर आप सेलेक्ट कर सकते हो। ये सारी सारी न्यूज़ आ रही होंगी आप लोगों की एक एपीआई कॉल करके। तो आज हम देखेंगे कैसे आप लोग एपीआई कॉल कर सकते हो अपने इस कोर्स के अंदर, ठीक है। तो हम देखेंगे यहाँ पर जैसे हम सेलेक्ट करते हैं फाइनेंस को तो फाइनेंस की न्यूज़ आ जाएंगी, पॉलिटिक्स को सेलेक्ट करेंगे तो पॉलिटिक्स की न्यूज़ आ जाएंगी एंड सो ऑन। इसके ही साथ यहाँ पर आपको ये बहुत ही सुंदर सा कार्ड फॉर्मेट में न्यूज़ आपको दिखेंगी। इन पर आप क्लिक करोगे तो आप एक्चुअल न्यूज़ के जो आर्टिकल हैं वो भी जाके देख सकते हो और यहाँ पर आप सर्च भी कर सकते हो। तो हमने सर्च बार की फंक्शनैलिटी भी डाली है इसके अंदर। जैसे सपोज करो सर्च करते हैं विराट कोहली, तो यहाँ पर हमें Virat Kohli related news सारी सारी देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो बहुत ही सही एप्लीकेशन है जिसको आप लोग अपने रेज्यूमे के अंदर मेंशन कर सकते हो। तो इसे स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें बनाना है ये नैव बार। इस नैव बार के अंदर हमारे पास ये एक लोगो है, देन बीच में ये कुछ नैव आइकन्स हैं और राइट साइड में हमारे पास एक सर्च बार है। तो सबसे पहले यही बना लेते हैं। इसके लिए हम आएंगे अपने प्रोजेक्ट के अंदर। यहाँ पर आपको ये सारा सारा कोड शेयर्ड है ऑलरेडी गिटहब के ऊपर। यहाँ पर मैंने एक फोल्डर बना लिया है न्यूज़ ऐप नाम से। इसके अंदर हमारे पास एसेट्स फोल्डर है जो अभी खाली है। इसके अंदर मैं अपना वो लोगो डाल रहा हूँ and then index dot H T M L और script and style dot C S S. इसके अंदर हम करेंगे एक्सक्लेमेशन मार्क, हिट टैब और यहाँ पर बेसिक चीज़ें लिख लेते हैं। फॉर एग्जांपल हमारे यहाँ पर टाइटल होने वाला है न्यूज़ ऐप इस तरीके से, और इसको हम ओपन कर लेते हैं, ओपन विद लाइव सर्वर। यहाँ पर ये ओपन हो गया है। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ हमारा DSA prime program on coding shuttle dot com. Coding shuttle dot com हमारा खुद का इनिशिएटिव है आप लोगों को क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना, वो भी बहुत कम प्राइसेस के ऊपर। तो इसके ऊपर हमारे मल्टीपल प्रोग्राम्स आते हैं web development के, डीएसए के। तो अभी फिलहाल हमारा डीएसए प्राइम प्रोग्राम इसके ऊपर चल रहा है जो कि आप चेकआउट कर सकते हो। High quality live session, focus learning program with weekly drips. इसके अलावा हमने हैंड पिक प्रॉब्लम्स बना दिए जो कि आप यहाँ पर जाके प्रैक्टिस कर सकते हो। इसके साथ ही इंस्टेंट डाउट सपोर्ट आपको मिलेगा। इसके अंदर काफ़ी कमाल का कम्युनिटी सपोर्ट और प्लेसमेंट असिस्टेंट भी मिला करेगी इसके अंदर आपको, ठीक है। तो do check out और इसी के साथ फिर हम कंटिन्यू करते हैं। तो website link is in the description, go and check out. अब जरा यहाँ पर हम कनेक्ट कर लेते हैं अपनी स्टाइल को। तो link C S S style dot C S S और स्क्रिप्ट को भी यहाँ पर हम इंक्लूड कर लेंगे। ये सब मैं पहले ही कर लेता हूँ सो दैट मैं बाद में भूल ना जाऊँ। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर अपना नैव बना रहे होंगे, तो जो दो बड़े बड़े टैग हैं वो हम लिख लेते हैं। सबसे पहला नैव और उसके बाद अगला है मेन, ठीक है। तो नैव के अंदर हमारा ऊपर वाला नैव बार होगा और उसके नीचे हमारा मेन टैब होगा। बस यही दो चीज़ हम दिखा रहे हैं। ऊपर ये वाला नैव है और उसके नीचे ये मेन है। नैव के अंदर ये तीन चीज़ें हैं, इन तीनों को बनाते हैं। सबसे पहले आएगा हमारा ये लोगो। तो ये लोगो यार मैंने बना लिया है, ठीक है। कैनवा के अंदर जाके बनाया था मैंने। हमारा coding shuttle का लोगो तो ऑलरेडी हमारे पास था ही, मैंने बस एक न्यूज़ टेक्स्ट लिखा है इसके ऊपर और कैनवा के ऊपर डाउनलोड कर लिया मैंने। um, तो इस टाइप का आप चाहो तो बना सकते हो, या फिर यही वाली रैप आपको मिल जाएगी तो आप ये वाला रख सकते हो। आप जो मर्जी लोगो लगा दो, ठीक है। मैं थोड़ा सा फैंसी बनाने के लिए ये वाला लोगो लगा दिया मैंने यहाँ पर। तो वो वाला लोगो मैं ज़रा अपने एसेट्स के अंदर डाल देता हूँ। तो यहाँ पर मैं ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा। ये रहा वो लोगो, लोगो डॉट पी एन जी। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसको, ये डार्क है, दिख नहीं रहा होगा ठीक से, बट इसको अभी हम वाइट के ऊपर डालेंगे तो अच्छे से दिखेगा। इसका नाम मैंने रखा है लोगो डॉट जे पी जी। तो इसके अंदर नैव के अंदर आते हैं। सबसे पहले डालेंगे अपना एक मेन नैव कंटेनर, तो डॉट मेन नैव, और इस मेन नैव के अंदर होगा हमारे पास सबसे पहले एक होगा एंकर टैग, जिसका एच रेफ मैं फ़िलहाल के लिए हैशटैग डाल देता हूँ। और इसी एंकर टैग के अंदर ही हमारे पास होगा एक इमेज टैग। इसके सोर्स के अंदर मैं डालूंगा अपना तो dot assets slash logo dot P N G, alt के अंदर हम डाल देंगे अपना कंपनी लोगो इस तरीके से। इसको करेंगे हम सेव, तो यहाँ पर हमें हमारा लोगो दिखाई देगा बहुत बड़ा, ठीक है, ये पूरा लोगो यहाँ पर आ रहा है। इसके नीचे अब हमें डालना है अपना नैव लिंक्स, तो डॉट नैव लिंक्स, और इनके अंदर होगा हमारा यूएल, हमारे पास होंगे कुछ एल आईज। तो पहला एल आई बनाते हैं हम, एल आई की जो क्लास होगी वो होगी हवर लिंक, और साथ में नैव आइटम इस तरीके से। इनके अंदर मैं लिख लूँगा, सपोज करो मैं यहाँ पर लिखता हूँ आईपीएल इस तरीके से, ठीक है। तो इसको मैं ज़रा दो तीन बार लिख लेता हूँ आईपीएल, यहाँ पे अगला हो जाएगा फाइनेंस, और उसके बाद हो जाएगा यहाँ पे लेट्स से पॉलिटिक्स, ऑलराइट। तो इस तरीके से हमने कुछ नए आइटम्स भी डिफाइन कर दिए अपने, और सबसे लास्ट में यहाँ पर आ जाएगा एक सर्च बार। तो सर्च बार भी हम यहाँ पर बना लेते हैं, तो डॉट सर्च बार, इस सर्च बार के अंदर सबसे पहले होगा एक इनपुट, जिसकी क्लास हो जाएगी न्यूज़ इनपुट, और टाइप हो जाएगा टेक्स्ट, ठीक है, इसका टाइप टेक्स्ट। और उसके बाद मैं इसके अंदर प्लेस होल्डर डालता हूँ, प्लेस होल्डर हो जाएगा let's say for example science, और उसके बाद एक बटन बनाएंगे हम जिसका क्लास हो जाएगा सर्च बटन, और इसके अंदर टेक्स्ट हो जाएगा सर्च। अब ज़रा इतनी सी चीज़ों को हम देखते हैं, हमारे पास कुछ एल आईज होंगे, यहाँ पर एल आईज हैं और ये हमारा सर्च बटन है। इसको जल्दी से हम स्टाइल कर लेते हैं। तो स्टाइल करने के लिए हम आएंगे अपनी स्टाइल डॉट CSS के अंदर। CSS के अंदर बेसिक स्टाइलिंग होगी हमारी कुछ, तो मैं पहले तो फॉन्ट लेकर आता हूँ, एक फॉन्ट आएगा हमारा गूगल फॉन्ट से, ठीक है। तो ये फॉन्ट आप इंपोर्ट करा सकते हो। मैंने जो फॉन्ट इंपोर्ट कराया वो है पॉपिंस। पॉपिंस के अंदर मैंने 500 वेट लिया हुआ है, उसके बाद रोबोटो के अंदर मैंने 100, 300, 400, 700, वैसे इतने या सारे मैं यूज़ करूँगा नहीं, तो मैं इनको कुछ हटा देता हूँ। ये दो फॉन्ट हमने यहाँ पर रख लिए हैं, इसको मैं कर लेता हूँ सेव। उसके बाद आ, एक यूनिवर्सल सेलेक्टर हम बनाते हैं जिसके अंदर हम लिखेंगे पैडिंग 0, मार्जिन 0, उसके बाद बॉक्स साइजिंग, बॉर्डर बॉक्स। उसके बाद मैं यहाँ पे बॉडी के अंदर कुछ फॉन्ट फैमिली डिफाइन कर दूंगा, तो फॉन्ट फैमिली, तो मैं बाय डिफ़ॉल्ट सबको पॉपिंस देने वाला हूँ, ठीक है, पॉपिंस, और अगर पॉपिंस नहीं मिला तो fall back to sans serif इस तरीके से। और उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ कलर वगैरह डिफाइन करूँगा, ठीक है। तो हर एक एलिमेंट को कुछ कलर मिलेगा, लेकिन ये जो कलर है ये मैं डायरेक्टली ऐसे यहाँ पे कुछ भी हैशटैग वैल्यू डिफाइन नहीं करूँगा। मुझे वेरिएबल्स बनाना बहुत पसंद है, ठीक है, और मैं आपको भी ये रिकमेंड करूँगा कि वेरिएबल्स बनाया करो और कुछ ग्लोबल वेरिएबल्स बना लिया करो जो आप हर जगह यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो मैं कुछ ग्लोबल वेरिएबल्स यहाँ पर डालने वाला हूँ। ये हमारे कुछ ग्लोबल वेरिएबल्स हो गए, ये हमारा प्राइमरी टेक्स्ट का कलर हो गया, ये सेकेंडरी टेक्स्ट का कलर हो गया, एंड सो ऑन, ठीक है। इस वाले को मैं हटाता हूँ यहाँ से।
तो ये सारे हम कलर्स यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर जो मैं बॉडी के अंदर कलर यूज़ करूँगा वो होगा हमारा प्राइमरी टेक्स्ट कलर, इस तरीके से। तो अब आप देखोगे यहाँ पर कि हमारा फॉन्ट चेंज हो चुका है और कलर भी चेंज हो चुका है। यहाँ पर सर्च के अंदर नहीं हुआ है तो फॉर्म आइटम्स के अंदर चेंज नहीं होता इतना जल्दी, ठीक है। उसके अंदर हमें स्पेसिफिकली चेंज करना पड़ता है फॉन्ट को, वो हम चेंज कर लेंगे, ठीक है, स्टाइल करते टाइम। लेकिन अब हम आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा और अपने पैराग्राफ्स को मैं, जितने भी मेरे पैराग्राफ्स रहेंगे उनके अंदर मैं फॉन्ट फैमिली डालने वाला हूँ कुछ। फॉन्ट फैमिली रोबोटो, तो रोबोटो मिल जाएगा हमारे पैराग्राफ को। उसके बाद जिसका कलर होगा हमारे पैराग्राफ का वो हो जाएगा सेकेंडरी टेक्स्ट कलर। और इसके बाद लाइन हाइट हो जाएगी, थोड़ा सा हम स्पेसिंग दे देंगे 1.4 रैम इस तरीके से, ठीक है। तो जितने ही पैराग्राफ्स होंगे वो थोड़े से दूर दूर होंगे। इसी के साथ मैं हमारे सारे के सारे एंकर टेक्स्ट के अंदर से टेक्स्ट डेकोरेशन को कर दूंगा नन। तो हमारे जितने भी एंकर टेक्स्ट होंगे उनके नीचे से अंडरलाइन बेसिकली हट जाएगी। और उसके बाद जो हमारे यूएल्स होंगे, जितने भी लिस्ट आइटम्स होंगे उनके अंदर से मैं लिस्ट स्टाइल को कर दूंगा नन, तो हमारे बुलेट पॉइंट्स हट जाएंगे सारे के सारे। इसके बाद अब मैं कुछ यूटिलिटी क्लास बनाने वाला हूँ। तो दो यूटिलिटी क्लास बनाऊंगा मैं, फ्लैक्स बनाऊंगा एक तो, क्योंकि हमें फ्लैक्स बार बार लिखना होता है, तो डिस्प्ले फ्लैक्स, और उसके बाद अलाइन आइटम सेंटर। और इसी के साथ मुझे कंटेनर क्लास बनानी पसंद है। ये कंटेनर क्लास बेसिकली बनाता हूँ सो दैट मैं सारे आइटम्स को एक मैक्स विड्थ दे सकूँ। तो इसकी हेल्प से होता क्या है ना, जितने भी आइटम्स होते हैं मेरे, जितने भी सेक्शंस होते हैं डिफरेंट डिफरेंट, वो एक सेम विड्थ के होते हैं। बेसिकली ये लेफ्ट राइट से अलाइन होते हैं। जैसे आप देख रहे हो यहाँ पर नैव जो है प्रॉपरली अलाइंड है यहाँ पर, वो इसलिए बिकॉज ये जो नीचे का मेन है और ऊपर का जो नैव है ये दोनों के दोनों एक कंटेनर के अंदर इनक्लोज्ड हैं। तो ये कंटेनर है जिसकी मैक्स विड्थ हमने यहाँ पर इस तरीके से डिफाइन कर दी है। इसके बाद इसका मार्जिन डिफाइन कर देंगे, मार्जिन इनलाइन, और ये हो जाएगा हमारा ऑटो, सो दैट लेफ्ट और राइट साइड से ये इवनली अलाइन होकर सेंटर में आ जाएगा। एंड देन इसका ओवरफ्लो हम कर देंगे हिडन, ठीक है। तो अब ये सारी सारी क्लासेस हमें लगानी चाहिए। तो अब आते हैं अपने इंडेक्स डॉट HTML के अंदर। मैं काम करता हूँ स्टाइल डॉट CSS को राइट साइड में यहाँ पर लेकर आ जाता हूँ और इसको हम कर देते हैं क्लोज। सबसे पहले तो मैं अपने मेन नैव वाले को यहाँ पे मैं कंटेनर क्लास दे दूँगा, कंटेनर इस तरीके से, और साथ में इसको मैं करूँगा फ्लैक्स भी। तो होगा क्या, इसके अंदर तीन आइटम्स है, राइट। ये फ्लैक्स आइटम बन गया है, फ्लैक्स कंटेनर। तो इस फ्लैक्स कंटेनर के अंदर तीन आइटम है, पहला ये है, दूसरा ये है और तीसरा ये है। तो पहले ये एक के नीचे एक के नीचे एक थे, अब ये एक लाइन में आगे होंगे। और अगर हम यहाँ पर देखेंगे, इसको हम करते हैं यहाँ पर सेव, तो यहाँ पर देख रहे हो एक लाइन में आ गया। अभी फ़िलहाल हमें सिर्फ हमारा लोगो दिखाई दे रहा है, लेकिन बाकी के दो आइटम राइट साइड में जा चुके हैं बिकॉज ये लोगो बहुत बड़ा आ रहा है। तो इसको आप स्टाइल कर लेते हैं पहले, तो ये हमें दिखने लग जाएगा। तो हम यहाँ पर आते हैं, तो सबसे पहले अपने नैव को स्टाइल कर देते हैं। इसका बैकग्राउंड कलर मैं चेंज कर दूंगा, इसका बैकग्राउंड कलर हो जाएगा hashtag F three F A F F. उसके बाद इसको मैं कुछ बॉक्स शेडो दूंगा सो दैट ये नीचे से थोड़ा सा ऊपर उठा दिखे, zero zero four pixel and then hashtag B B D zero E two.
उसके बाद पोजीशन हो जाएगी इसकी फिक्स्ड, सो दैट ये हमेशा पूरे टाइम ऊपर ही दिखाई दे हमें, और टॉप से हो जाएगा ये ज़ीरो, और इसकी जो जेड इंडेक्स है वो मैं थोड़ा बड़ा कर दूंगा, लेट्स से 99, तो ये सबसे ऊपर दिखाई देगा। एंड देन लेफ्ट से ज़ीरो और राइट से ज़ीरो, सो दैट इसकी जो विड्थ है वो भी 100% हो जाएगी। तो ये हमारा नैव है और इसको हम करते हैं सेव यहाँ पर, तो हमें यहाँ पर हमारा नैव दिखाई दे रहा है। ये देख रहे हो पीछे नैव है, ये तो नैव था, नैव ऊपर वाला है हमारा। नैव के अंदर एक मेन नैव है, इस मेन नैव के अंदर आते हैं और इसको हम कर देते हैं, क्योंकि ये फ्लैक्स है, डॉट मेन नैव, ये ऑलरेडी फ्लैक्स बन रखा है बिकॉज यहाँ पर फ्लैक्स लिखा हुआ है, राइट। तो इसके अंदर आके हमें बस करना है जस्टिफाई कंटेंट स्पेस बिटवीन, और इसके बाद पैडिंग दे देंगे इसको हम टॉप और बॉटम से थोड़ी थोड़ी, तो लेट्स से पैडिंग 8 पिक्सल और लेफ्ट राइट से 0 पिक्सल, ठीक है। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो या फिर आप चाहते हैं आप लिख सकते हो पैडिंग ब्लॉक, तो वहाँ पर आपको 0 पिक्सल लिखने की ज़रूरत नहीं है बाद में। उसके बाद हम आएंगे अपने कंपनी लोगो के अंदर, तो डॉट कंपनी लोगो, और इसके अंदर हमारे पास एक इमेज है। इस इमेज की मैं विड्थ यहाँ पर डिफाइन कर दूंगा, लेट्स से 120 पिक्सल। तो हमारी जो इमेज है वो बहुत बड़ी जो थी पहले वो बहुत छोटी हो जाएगी, ठीक है। तो ये हमारी इमेज है, कंपनी लोगो, कंपनी लोगो ये ए है, इसको मैंने क्लास नहीं दी कंपनी लोगो, तो इसको हम दे देते हैं क्लास कंपनी लोगो सेव। तो यहाँ पर देखोगे आप ये हमारी कंपनी लोगो वाली क्लास हो गई और बीच में ये है और ये है। अब सबके सब एक लाइन में तो आ गए हैं, अब इनको अलग अलग हमें स्टाइल करना है बेसिकली। तो सबसे पहले हम इस यूएल को दे देते हैं फ्लैक्स, तो इसके लिए हो जाएगा क्लास फ्लैक्स। तो सारे आइटम एक के साथ एक आ जाना चाहिए यहाँ पर। इसको अगर मैं सेव करूँ यहाँ पर तो सारे आइटम एक के बाद एक आ गए हैं, लेकिन इनको गैप नहीं मिला है, तो गैप हमें देना पड़ेगा स्पेसिफिकली। तो इसके लिए हम आएंगे डॉट नैव लिंक्स और उसके बाद यू एल, इसके अंदर हम कर देंगे गैप ऑफ लेट्स से 16 पिक्सल, ठीक है। सेव करते हैं तो यहाँ पर ये इवनली स्पेस हो चुके हैं इस तरीके से। अब नेक्स्ट इनको हम हवर स्टेट दे देते हैं। तो हवर स्टेट देने के लिए हमारे पास ऑलरेडी इनको क्लास मिल रखी है हवर लिंक। इस हवर लिंक क्लास का हमें यूज़ करना है, तो डॉट हवर लिंक, इसको हम देंगे कर्सर पॉइंटर, सो दैट जब हम इसके ऊपर हवर करेंगे तो इसका कर्सर चेंज हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर इसकी हवर स्टेट डिफाइन करेंगे, तो हवर लिंक हवर। तो जब हम हवर करते हैं तो इसका मैं कलर चेंज कर दूंगा, बेसिकली कलर हो जाएगा वेर सेकेंडरी टेक्स्ट कलर। तो पहले प्राइमरी टेक्स्ट कलर था, हवर करने पर सेकेंडरी टेक्स्ट कलर हो जाएगा। और इसी के साथ इसका क्लिक स्टेट भी चेंज कर देते हैं कि जब आप इसके ऊपर क्लिक करोगे हवर लिंक एक्टिव, तो जब आप क्लिक करोगे तो भी कलर चेंज हो जाएगा। लेट्स से इसका कलर हम कर देंगे रेड, ठीक है। तो आप देखोगे यहाँ पर कि जब हम हवर कर रहे हैं तो कलर थोड़ा चेंज हो रहा है और जब क्लिक कर रहे हैं तो भी कलर चेंज हो रहा है, ठीक है। तो ये हमारा बन चुका है। आप राइट साइड वाला सर्च बार हम हैंडल कर लेते हैं। तो इसके लिए हम सर्च बार को एक हाइट देंगे, डॉट सर्च बार। ये सर्च बार डिव के अंदर दो चीज़ें हैं, इनपुट और बटन। तो इसको मैं यहाँ पे हाइट दे देता हूँ बेसिकली 32 पिक्सल। उसके बाद ये जो सर्च बार है इसको मैं बनाऊँगा यहाँ पे फ्लेक्स। तो फ्लेक्स बनाने के बाद मैं यहाँ पर इसको दे सकता हूँ एक gap of eight pixel, so that मेरा जो ये इनपुट है और जो बटन है इन दोनों के बीच में 8 पिक्सल का गैप आ जाए। उसके बाद मैं अपने न्यूज़ इनपुट को यहाँ पर स्टाइल करूँगा, तो डॉट न्यूज़ इनपुट, इसको मैं एक फिक्स्ड विड्थ दूंगा 200 पिक्सल की। उसके बाद इसको मैं हाइट दूंगा पेरेंट के बराबर की 100%। उसके बाद इसको मैं पैडिंग दूंगा ऑफ 12 पिक्सल। उसके बाद इसको हम बॉर्डर देंगे बॉर्डर रेडियस ऑफ 4 पिक्सल और साथ में बॉर्डर देंगे इसको of 2 pixel solid hashtag B B D zero eight two. Save करते हैं तो आप देखोगे यहाँ पर कि हमारा ये थोड़ा स्टाइलिश हो चुका है, ठीक है। इसके अंदर इसकी पैडिंग को हम यहाँ पर चेंज कर लेते हैं। पैडिंग हमने पैडिंग ब्लॉक दिए, इसको हम कर लेते हैं पैडिंग इनलाइन। तो अब ये मच बेटर लगेगा, ठीक है। फॉर एग्जांपल साइंस भी यहाँ पर ठीक से लिखा रहा है। अब सर्च बटन जो है हमारा, इसको हम यहाँ पर स्टाइल कर लेंगे। तो इसका बैकग्राउंड कलर हमें चेंज करना है basically, dot search button background colour ये हो जाएगा एक्सेंट कलर के बराबर, ठीक है। और फिर हमारा जो टेक्स्ट कलर हो जाएगा इसके ऊपर वो हो जाएगा वाइट कलर के बराबर। इसको हम पैडिंग दे देंगे, padding of eight pixel from top and bottom and twenty four pixel from left and right. उसके बाद इसका बॉर्डर हो जाएगा नन। उसके बाद बॉर्डर रेडियस हम दे देंगे इसको of four pixel and cursor हम कर देंगे इसका पॉइंटर। सेव करते हैं तो यहाँ पर हमारा ये सर्च आ चुका है। इस सर्च बटन को हम हवर स्टेट भी देंगे, तो डॉट सर्च बटन हवर। तो हवर करने पे बेसिकली हम इसका बैकग्राउंड कलर चेंज कर देंगे from accent colour to accent colour dark, ठीक है। तो जब आप इसके ऊपर हवर करोगे तो इसका कलर चेंज होया करेगा इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा नैव बार नियरली कंप्लीट है। बेसिकली बस एक चीज़ रह गई है, वो ये कि यहाँ पर आप देख रहे हो टेक्स्ट जो है वो इसने फॉन्ट फैमिली ली नहीं है अभी हमारी वाली, राइट। सिमिलरली बटन के ऊपर भी फॉन्ट फैमिली नहीं ली है। तो फॉर्म के जो आइटम्स होते हैं ना, ये बॉडी की फॉन्ट फैमिली को लेते नहीं है, तो इनके अंदर हमें फॉन्ट फैमिली दोबारा से डिफाइन करनी पड़ेगी। तो हम क्या करेंगे, हमारे पास जो हमने रोबोटो वाली फॉन्ट फैमिली डिफाइन की थी ना यहाँ पर बेसिकली ये पैराग्राफ के अंदर, वही सेम फॉन्ट फैमिली हम यहाँ पर डाल देते हैं। तो हमारा न्यूज़ इनपुट है, इसके अंदर भी हम डाल देंगे ऐसी font family and then button के अंदर भी हम डाल देंगे इस तरीके से, एंड देन सेव। तो आप यहाँ पर देखोगे फॉन्ट फैमिली यहाँ चेंज हो चुकी है, ठीक है।
ठीक है। तो अब बेसिकली हमारे ये सारे सारे बन चुके हैं नैव बार के आइटम्स। तो अब नीचे जो हमारा मेन था, मेन को हम बना लेते हैं। तो मेन को बनाने के लिए हम यहाँ पर एक कार्ड कंटेनर बनाएंगे बेसिकली। तो ये हो जाएगा कार्ड्स कंटेनर, और इस कार्ड कंटेनर के अंदर एक और क्लास दे दूंगा मैं, वो होगी हमारी कंटेनर क्लास, ठीक है। और इसके अंदर फ्लैक्स भी दे देंगे, जिससे कि इसके अंदर जो भी आइटम्स होंगे वो फ्लैक्स हो जाया करेंगे अपने आप ही। तो इसके अंदर हम बेसिकली बहुत सारे कार्ड्स डालने वाले हैं। तो सबसे पहले हम एक कार्ड बनाते हैं, क्लास दे देंगे इसको हम कार्ड, और इसके अंदर होगा पहले कार्ड हेडर, कार्ड हेडर इस तरीके से। एंड then card header के अंदर होगी हमारे पास एक इमेज जिसकी आईडी होगी न्यूज़ इमेज इस तरीके से। तो इसका जो सोर्स होगा वो अभी फ़िलहाल के लिए हम कुछ भी डाल देते हैं, H T T P S via dot place holder dot com slash four hundred x two hundred. तो ये बेसिकली एक वेबसाइट है जो कि आपको प्लेस होल्डर इमेजेस ला के देती है। इसको हमने काफ़ी बार यूज़ किया हुआ है, ठीक है। और ऑल्ट के अंदर हम यहाँ पर डाल देंगे न्यूज़ इमेज। ये हमारा हेडर हो गया। अब इस हेडर के नीचे हम डालेंगे कार्ड कंटेंट, कार्ड कंटेंट इस तरीके से। इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे एक एच थ्री जो कि होगा let's say this is the title. अभी डोंट वरी, ये सब हम ए पी आई कॉल की हेल्प से चेंज कर रहे होंगे। अभी तो फिलहाल हम यहाँ पर डमी डेटा डाल रहे हैं, लेकिन एक्चुअल डेटा हमारा ए पी आई से आ रहा होगा। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा लेट्स से एंड गैजेट एक मैगजीन है, और यहाँ पे हो जाएगा date twenty six zero eight twenty twenty three let's say. और उसके बाद हमारा एक पैराग्राफ हो जाएगा, और इस पैराग्राफ की क्लास हो जाएगी let's say news description, and then इसके अंदर लॉरम टेक्स्ट डाल देते हैं फिलहाल के लिए, लॉरम ट्वेंटी इस तरीके से, ठीक है। तो ये हमारा बेसिक कार्ड है। इस कार्ड को ज़रा देखते हैं कैसा दिख रहा है अभी फ़िलहाल। तो ये हमारा कार्ड है, अभी कार्ड की तरह लग नहीं रहा है, तो इसको हम स्टाइल करेंगे यहाँ पर। तो इसके लिए हम यहाँ पर आते हैं और अपने पहले कार्ड कंटेनर को यहाँ पर स्टाइल कर लेते हैं, और इसके जैसे फिर हम दो तीन कार्ड बना के देखेंगे कैसा लग रहा है ये। तो उसके लिए सबसे पहले अपने इस मेन को थोड़ा नीचे ले आते हैं। तो main padding block of twenty pixel and then margin top of eighty pixel. ये मैंने 80 पिक्सल का मार्जिन इसलिए दिया बिकॉज हमारा जो हेडर है वो अभी फ़िलहाल जो नैव बार है वो आपको याद होगा डिस्प्ले फिक्स किया हुआ है मैंने इसके। तो डिस्प्ले फिक्स करने से वो आपका व्यू से बाहर चला जाता है, तो नीचे गैप देना ज़रूरी है, अदरवाइज़ जो हमारा मेन है वो नैव बार के नीचे चला जाएगा, ठीक है। तो अब आप देख रहे हो जो हमारी जो इमेज है वो इस नैव बार के नीचे नहीं है, तो हमारा जो मेन का जो भी कंटेंट होगा वो हमेशा नैव बार से 80 पिक्सल नीचे रहेगा, ठीक है। तो ये नैव बार से ये नीचे नहीं, एक्चुअली इस बॉडी से 80 पिक्सल नीचे रहेगा पूरे टाइम। अगर हम ये नहीं करेंगे यहाँ पर तो ये ऊपर पहुँच जाएगा, ठीक है। आई थिंक आप समझ में आएगा आपको। ये देखो ये इमेज जो है ये ऊपर तक चली जा चुकी है, इसके अंदर घुस रही है, इसके नीचे इमेज है। हम यहाँ पर देख सकते हैं इसको, अभी ये इमेज जो है वो पीछे जा रही है इसके, देख रहे हो आप, इमेज पीछे आ रही है।
तो इसको हम वापस लगा देंगे यहाँ पे एंड then hit save. इसके बाद हम यहाँ पर अपने कार्ड कंटेनर को स्टाइल करेंगे, तो कार्ड्स कंटेनर और इसके अंदर आ जाएगा justify content space between, flex wrap हो जाएगा रैप, एंड then इसके बाद रो गैप हो जाएगा 20 पिक्सल का, and then align items start, hit save. Um, इसके बाद हम यहाँ पर अपने कार्ड्स को स्टाइल करेंगे, तो डॉट कार्ड, तो जितने भी हमारे कार्ड हैं उसके अंदर हम एक फिक्स विड्थ दे देंगे इनको, fix width of 360 pixel, ठीक है। तो पहले हमारे कार्ड बड़े बड़े थे, अब हमारा कार्ड छोटा हो जाएगा। ये देखो 360 पिक्सल, अब ये थोड़ा कार्ड की तरह लग रहा है। इसके बाद हम इसको कुछ और स्टाइलिंग देंगे, मिन हाइट दे देते हैं यहाँ पे, मिन हाइट, सो दैट सारे के सारे कार्ड जो हैं वो 400 पिक्सल के तो रहे ही हमेशा। बॉक्स शेडो दे देंगे इनको हम थोड़ी सी of 0 pixel, 0 pixel, 4 pixel, hash tag D four E C F F. इसके बाद border radius of 4 pixel, cursor pointer, and then इसको हम देंगे background colour of hash tag F F F, and then इसके बाद हम इसका ओवरफ्लो कर देंगे हिडन। ये ओवरफ्लो हिडन क्यों किया है? क्योंकि इसके अंदर हेडर में एक इमेज है। अगर मैं ओवरफ्लो हिडन नहीं करूँगा तो इमेज जो है वो बॉर्डर रेडियस को फॉलो नहीं करेगी, ठीक है। तो ये इमेज वहाँ वैसे भी हमारी बाहर निकल रही है, लेकिन ये देख लो बॉर्डर रेडियस को ये फॉलो नहीं कर रही है। वहीं पे मैंने बॉर्डर रेडियस दे रखा है अपने कार्ड को 4 पिक्सल का। तो मैं जैसे ही यहाँ पर ओवरफ्लो हिडन कर देता हूँ और इसको मैं करूँगा सेव, तो आप देखोगे यहाँ पर कि ये जो इमेज है यहाँ पर भी वो बॉर्डर रेडियस आ गया है, बिकॉज इमेज जो पहले बाहर निकल रही थी वो कट चुकी है। तो ये इमेज यहाँ से भी बाहर निकल रही थी लेकिन ये कट गई है यहाँ पर, ठीक है। तो इस इमेज को भी हमें स्टाइल करना पड़ेगा सो दैट ये इमेज इस तरीके से कटे ना। तो इसके लिए हम आएंगे यहाँ पर अपने कार्ड हेडर के अंदर इमेज को स्टाइल करेंगे। तो पहले तो यहाँ पर कार्ड की हवर स्टेट डिफाइन कर लेते हैं, कार्ड हवर। तो जब आप हवर करोगे तो बेसिकली मैं बॉक्स शेडो को चेंज करना चाहता हूँ थोड़ा सा, one pixel, one pixel, eight pixel, hash tag D four E C F F. और उसके बाद बैकग्राउंड कलर को भी मैं चेंज कर दूंगा, थोड़ा सा लाइट ब्लू कर दूंगा, ठीक है, hash tag F nine F D F F. तो काफ़ी ज़्यादा वाइट सा ही है लेकिन थोड़ा सा एक ब्लू टिंट है इसके अंदर। और थोड़ा सा ट्रांसफॉर्म कर देंगे इसके ट्रांसलेट वाई। तो जब आप इसके ऊपर हवर करोगे तो माइनस टू पिक्सल ये ऊपर चला जाएगा, ठीक है। तो 2 पिक्सल ऊपर चला जाएगा बेसिकली जब आप इसके ऊपर हवर करोगे तो। तो हवर करने लगा दिया तो इसके अंदर हम ट्रांजिशन भी लगाते हैं, transition all zero point three seconds ease save. तो आप देखोगे यहाँ पर जो हमारा कार्ड है इसके ऊपर जब हम हवर कर रहे हैं तो ये इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर जा रहा है, ठीक है। अब इस कार्ड के बाद इस कार्ड के अंदर जो भी इमेज वगैरह है उसको हम स्टाइल कर लेते हैं। तो कार्ड हेडर के अंदर हमारे पास एक इमेज है, तो डॉट कार्ड हेडर, इसके अंदर हमारे पास इमेज है जिसकी हम विड्थ सेट कर देंगे 100%।
और उसके बाद इसके अंदर हम हाइट सेट कर देंगे of 180 pixel and then object fit of cover. तो हमारी ये जो इमेज है अब यहाँ पर कटेगी नहीं और ये हमेशा एक 180 पिक्सल की हाइट रहेगी इस इमेज की, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा कार्ड धीरे धीरे करके शेप ले रहा है। अब इस कार्ड के अंदर जो कंटेंट है उसको मैं थोड़ी सी पैडिंग दे दूंगा। तो ये जो कार्ड कंटेंट है यहाँ पे हम पैडिंग दे देंगे थोड़ी सी, तो डॉट कार्ड कंटेंट इसको हम दे देंगे पैडिंग ऑफ 12 पिक्सल, तो ये थोड़ा अंदर आ जाएगा इस तरीके से। थोड़ी सी स्टाइलिंग और कर लेते हैं इसके अंदर हम। ये हमारा हो जाएगा टाइटल, तो इसको मैं क्लास दे देता हूँ, वैसे आईडी दे देता हूँ, क्लास की यहाँ पर ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ऑफ न्यूज़ टाइटल मैं यहाँ पर क्लास दे देता हूँ इसको of news source and then and then ID भी हो जाएगी इसकी न्यूज़ सोर्स एंड then ये तो न्यूज़ डिस्क्रिप्शन है, ठीक है। इसको भी न्यूज़ डिस्क्रिप्शन वाली आईडी देनी है। एक्चुअली आईडी मैं इसलिए दे रहा हूँ बिकॉज हमें जब Javascript यूज़ कर रहे होंगे तो यहाँ पर हमें डायनेमिकली इसका डिस्क्रिप्शन सेट करना होगा, तो उस टाइम पर हम आईडी यूज़ करते हैं Javascript के अंदर। तो अभी भी लिख देता हूँ मैं, ठीक है, न्यूज़ डिस्क्रिप्शन। इसी के साथ यहाँ पर हम इस न्यूज़ सोर्स को भी पैडिंग दे देंगे, तो डॉट न्यूज़ सोर्स और padding block of, let's say padding नहीं मार्जिन देते हैं, मार्जिन ब्लॉक ऑफ 12 पिक्सल। इसको हम सेव करते हैं तो यहाँ पर ये स्पेस भी आ चुका है। और जब हम हवर कर रहे हैं तो हमारा कार्ड हल्का सा ब्लू कलर का हो जा रहा है और थोड़ा सा उठता भी है इस तरीके से, ठीक है। तो हमारा कार्ड यहाँ पर स्टाइल हो चुका है और इसके जैसे हम बहुत सारे कार्ड यहाँ पर डाल सकते हैं। तो मैं क्या करूँगा कि अभी बस दिखाने के लिए मैं ऐसा कर रहा हूँ कि ये कार्ड बस कॉपी पेस्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर मैंने चार कार्ड डाल दिए हैं। तो ये देखो चार कार्ड इस तरीके से हमें दिखाई दे रहे हैं और काफ़ी अच्छे से डिस्प्ले फ्लैक्स हो रखा है, तो एक साथ यहाँ पर हमें दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। लेकिन ये हमें ऐसे डालने नहीं है, इनको हमें एक्चुअली टेम्पलेट के अंदर डालना है। और टेम्पलेट के अंदर हम जब किसी भी कार्ड को डालते हैं ना, तो मैं यहाँ से हटाता हूँ पहले तो इनको। टेम्पलेट में जब हम कार्ड को डालते हैं तो कार्ड हमारे उस टाइम पर व्यू से चले जाते हैं, व्यू में हमें दिखाई नहीं देंगे। तो हम यहाँ पर डालेंगे टेम्पलेट। और ये टेम्पलेट में क्यों डाल रहे हो भैया? तो बेसिकली टेम्पलेट में इसलिए डाल रहे हैं बिकॉज यहाँ पर हमें एपीआई कॉल करनी है और एपीआई कॉल करने के बाद हमें यहाँ पर मल्टीपल डायनेमिक कार्ड्स दिखाने हैं। तो यहाँ पर सिर्फ एक कार्ड नहीं दिखाना, हमें मल्टीपल कार्ड दिखाने हैं। तो उसके लिए बेस्ट तरीका ये होता है कि हम यहाँ पर टेम्पलेट का यूज़ कर लें। हम चाहें तो यहाँ पर HTML अपनी Javascript के अंदर भी लिख सकते हैं कि Javascript के अंदर हमने एक HTML बना दिया और उसको रेंडर किया जा रहा है मल्टीपल टाइम। लेकिन आप चाहो तो इस तरीके से टेम्पलेट की हेल्प से भी कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक टेम्पलेट बना दिया है और उसको मैं आईडी दे देता हूँ, आईडी ऑफ टेम्पलेट।
न्यूज़ कार्ड इस तरीके से। तो ये टेम्पलेट मैंने देख रहे हो सीधा बॉडी के अंदर बनाया, यहाँ पर नहीं बनाया, और कहीं भी बना लो वैसे फ़र्क नहीं पड़ता है क्योंकि ये टेम्पलेट आपको दिखाई नहीं देगा। अभी मैं जाता हूँ यहाँ पर, देखो ये टेम्पलेट हमें यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा, और अगर मैं यहाँ पर जाऊँगा अपने एलिमेंट्स के अंदर तो ये रहा मेरा टेम्पलेट, राइट। लेकिन टेम्पलेट के अंदर मैं देख रहे हो यहाँ पर लिखा रहा है डॉक्यूमेंट फ्रैगमेंट और इसके अंदर कुछ भी नहीं है। तो टेम्पलेट वाली चीज़ बेसिकली गायब हो जाती है डॉम के अंदर से। तो एक काम करते हैं, ज़रा आगे बढ़ने से पहले हम अपनी एपीआई कॉल वगैरह हैंडल कर लेते हैं। तो उसके लिए हम जाएंगे अपनी news A P I dot O R G पे, जहाँ से हमें एक एपीआई की मिलेगी। तो news A P I dot O R G ये वेबसाइट है जहाँ से हमें अपनी एपीआई की गेट करनी है। आपको करना है लॉगिन यहाँ पर। आपको अगर आपके पास कोई अकाउंट नहीं है तो आपको एक अकाउंट बनाना पड़ेगा पहले, राइट। तो लॉगिन करेंगे and then no account get one here इस तरीके से। तो अपना नाम डालना है, ईमेल डालना है, पासवर्ड डालना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक अकाउंट मिल जाएगा। मैंने ऑलरेडी अकाउंट बनाया हुआ है तो मैं उससे यहाँ पर लॉगिन कर लूँगा। यहाँ पर लॉगिन करने के बाद आपको ऐसे एक एपीआई की दिखाई देगी। इस एपीआई की को आपको कॉपी करना है और ये एपीआई की से आपको एक दिन के अंदर आई थिंक हंड्रेड रिक्वेस्ट आपको मिल सकती है, ठीक है। ये हंड्रेड रिक्वेस्ट या फिर थाउजेंड यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है। आपको कुछ लिमिटेड रिक्वेस्ट ही आप एक्सेस कर सकते हो। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ इस तरीके से एंड then हम जाएंगे अपनी स्क्रिप्ट के अंदर। तो ये हमारी स्क्रिप्ट डॉट जे एस है, इसको भी मैं यहाँ ले आता हूँ और इसके अंदर अपनी स्क्रिप्ट लिखने वाले हैं। सबसे पहले तो मैं यहाँ पर अपनी ए पी आई की को पेस्ट कर देता हूँ, A P I की इक्वल्स टू इस तरीके से हमारी ए पी आई की होगी। और अब हमें चाहिए ए पी आई का यू आर एल, राइट, जिसके ऊपर आप ए पी आई की हिट करोगे। तो यहाँ पर देख रहे हो आपका यू आर एल ये है basically news A P I dot O R G slash V two slash everything. उसके बाद यहाँ पर Q equals to Tesla, basically Q के बाद जो भी होता है वो होता है यहाँ पर क्वेरी। अगर आपको टेस्ला से रिलेटेड न्यूज़ चाहिए तो आप यहाँ पर क्यू इक्वल्स टू टेस्ला लिखोगे तो टेस्ला वाली न्यूज़ आ जाएंगी। इसके अलावा इसके अंदर आप और भी बहुत सारे फ्लैग्स डाल सकते हो। फॉर एग्जांपल अगर आपको किसी लिमिटेड डेट रेंज के बीच में चाहिए तो फ्रॉम डिफाइन कर सकते हो। तो ये जो हमारी न्यूज़ आएंगी ये सिर्फ ट्वेंटी सिक्स अप्रैल के बाद की न्यूज़ यहाँ पर दिखाई देंगी। सॉर्ट बाय भी आप इसमें डाल सकते हो। इसके बाद एंड में लेकिन एपीआई की डालना ज़रूरी है, ठीक है। ये एपीआई की और उसके बाद जो भी आपकी एपीआई की है वो यहाँ पर इस तरीके से डल जाएगी। उसके बाद आपको कुछ इस तरीके से रिस्पॉन्स मिलता है जिसे हम कहते हैं जेसॉन फॉर्मेट। जेसॉन मतलब J S O N, JavaScript object notation. तो ये फॉर्मेट होता है बेसिकली जिसके अंदर आपके पास की होती है और वैल्यू होती है, ठीक है। जैसे हमारे Javascript के अंदर ऑब्जेक्ट होता है ना जिसमें की होती है और वैल्यू होती है, सिमिलर टू दैट यहाँ पर हमें आर्टिकल्स नाम का एरे मिलता है जिसके अंदर इस तरीके से हमें आर्टिकल्स मिल जाते हैं। तो मैं ये वाला यूआरएल यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ, एच टी टी पी एस वाला क्यू तक, यहाँ तक मैं कॉपी कर लेता हूँ क्यू इक्वल्स टू तक, और यहाँ पे हम इसे पेस्ट कर देंगे const U R L equals to इस तरीके से, ठीक है।
और अब मैं चाहता हूँ कि जब मेरी विंडो लोड हो ना, तो window dot add event listener, हमने इवेंट्स ऑलरेडी देख लिए हैं, तो विंडो के अंदर एक लोड इवेंट होता है कि जब ये लोड इवेंट कॉल हो तो हमारा ये कॉल बैक फंक्शन यहाँ पर ट्रिगर हो जाना चाहिए। और इसके अंदर हम बेसिकली क्या करेंगे, न्यूज़ फैच कर लेंगे, ठीक है। तो fetch news, और शुरुआत में मैं कहाँ की न्यूज़ फैच करूँगा, शुरुआत में मैं ऐसा करता हूँ इंडिया की न्यूज़ फैच कर लेता हूँ यहाँ पे इस तरीके से। तो ये fetch news वाला फंक्शन हमें बनाना पड़ेगा, राइट। तो fetch news वाला फंक्शन हम यहाँ पे बना लेते हैं फंक्शन, और ये एसिंक्रोनस फंक्शन होगा, ठीक है, एसिंक फंक्शन और fetch news, जिसके अंदर हम यहाँ पर डालेंगे क्वेरी। तो इस, इस फंक्शन के अंदर जो भी आप क्वेरी डालोगे ये उस क्वेरी की सारी सारी न्यूज़ लेके आ जाया करेगा। न्यूज़ लाने के लिए क्या करेंगे हम यूज़, न्यूज़ लाने के लिए हम यूज़ करेंगे फैच का, ठीक है। हमारे पास एक फैच लाइब्रेरी होती है, तो const response equals to await, और ये फैच लाइब्रेरी जो होती है प्रॉमिस रिटर्न करती है, जिसके ऊपर आपको अवेट करना पड़ेगा इस तरीके से फैच। अब इस फैच के अंदर आपको यूआरएल डाल, डालना होता है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना यूआरएल डालेंगे, ठीक है। तो यूआरएल हमने जो ऊपर लिखा हुआ है वही यूआरएल यहाँ पे डालेंगे, लेकिन ये सीधा यूआरएल ऐसे नहीं लिख देंगे, हमें इस यूआरएल के बाद में क्वेरी डालनी है एंड then API की भी डालनी है। तो उसके लिए हम यहाँ पर स्ट्रिंग टेम्पलेट का यूज़ करेंगे, और उसके लिए मैं यहाँ पर लगाऊंगा अपना बैकटिक, और उसके बाद dollar sign opening and closing curly braces, और यहाँ पे मैं लिखूंगा अपना यूआरएल। और इसके तुरंत बाद, क्योंकि यहाँ पर तो ये लिखने आने वाला है क्यू इक्वल्स टू राइट, तो क्यू इक्वल्स टू के बाद हमारी क्वेरी आएगी यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर वो अपनी क्वेरी लिख दूंगा। तो क्वेरी के लिए again dollar sign and then opening closing parenthesis and then यहाँ पे क्वेरी आ गई। और क्वेरी आने के बाद मैं यहाँ पर डालूंगा and A P I key equals to, और यहाँ पर मेरी ए पी आई की आ जाएगी। तो मेरी ए पी आई की कहाँ से आएगी, वो भी इसी तरीके से आएगी ए पी आई की। तो ये एक प्रॉपर स्ट्रिंग बन जाएगी हमारी, जो स्ट्रिंग यहाँ पर चाहिए इसको, देख रहे हो ऐसी ही स्ट्रिंग चाहिए इसको, जिसके एंड में ए पी आई की भी लिखा हो और क्यू इक्वल्स टू यहाँ पर टेस्ला लिखा हो इस तरीके से। तो ये, ये, ये वाली न्यूज़ हमें ला के दे देगा बेसिकली। और जब ये न्यूज़ यहाँ पर हमारी फैच हो जाएगी, तो ये बेसिकली फैच क्या होता है, ये फेच, फैच एक एसिंक्रोनस ऑपरेशन होता है, बिकॉज न्यूज़ आपका किसी सर्वर पर रखा हुआ है, न्यूज़ एपीआई के सर्वर पर रखा हुआ है, वहाँ से न्यूज़ आती है आपके पास, तो उसमें टाइम लगता है, तो तुरंत तो न्यूज़ आपको मिलेगी नहीं, तो आपको क्या मिल जाएगा, प्रॉमिस मिल जाएगा, जिसके ऊपर आप अवेट कर सकते हो। तो const response equals to await, await किया हमने इस प्रॉमिस के ऊपर, और उसके बाद हमें यहाँ पर जो डेटा मिलेगा उसको हम जेसॉन फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेंगे। तो const data equals to response dot JSON इस तरीके से। और ये प्रोसेस भी हमें यहाँ पर, अ, प्रॉमिस रिटर्न करती है, तो इसके ऊपर भी हम अवेट कर लेंगे यहाँ पर इस तरीके से। एंड देन फाइनली हमें यहाँ पर डेटा मिल जाएगा जो हम यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। तो एक बार हम यहाँ पर इस डेटा को कंसोल लॉग करा के देख लेते हैं, console log of this data.
सेव करते हैं इसे। तो होगा क्या, आप जैसे ही हम इस वेबसाइट को लोड करेंगे तो सबसे पहले तो window dot add event listener load, जो कि fetch news API, fetch news वाले फंक्शन को कॉल कर देगा, और fetch news वाला फंक्शन इस तरीके से डेटा लेके आएगा। और अगर डेटा मिल गया आपको सही सलामत तो आपका कंसोल लॉग में यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा। तो इसको ज़रा चला के देखते हैं। हम जाएंगे अपनी न्यूज़ ऐप के अंदर और इसके अंदर मैं जाऊँगा कंसोल लॉग के अंदर। तो यहाँ पर आप देख रहे हो ये एक ऑब्जेक्ट हमें दिख रहा है, API की मिसिंग यहाँ पर लिखा आ रहा है, तो डेटा आपका एक्चुअली मिला नहीं है, your API key is missing. तो ज़रा नेटवर्क टैब में जाके देखते हैं कि हमने क्या गड़बड़ कर दी। इसको मैं करूँगा यहाँ पर रिलोड। तो ये है और हमारा हेडर में है news API V two Q equals to India and API key. अच्छा, मैंने की की स्पेलिंग गलत लिख दिया यहाँ पे, इसी वजह से ऐसा हुआ है। तो यहाँ पर एग्जैक्ट सेम लिखना चाहिए आपको API की इस तरीके से। तो अब यहाँ पर डेटा आ जाना चाहिए कंसोल के अंदर। हाँ, अब डेटा आ गया। आप देख रहे हो स्टेटस ओके है और आर्टिकल्स भी हमारे पास यहाँ पर 100 आर्टिकल्स आ गए हैं इस तरीके से। तो अब इन आर्टिकल्स को हमें बेसिकली इन्फ्लेट करना है और बाइंड भी करना है। तो इस आर्टिकल के अंदर आप देख सकते हो कि जैसे कि ये वाला आर्टिकल यहाँ पर बीबीसी न्यूज़ से आया है, इसके अंदर कंटेंट ये है, डिस्क्रिप्शन ये है, इस तरीके से। तो ये हम यूज़ कर सकते हैं, राइट। तो इस डेटा को हमें एक्चुअली बाइंड करना है, तो बाइंड डेटा और यहाँ पे मैं डेटा पास कर दूंगा। और इस बाइंड डेटा के अंदर हम बेसिकली जितने भी हमारे पास आर्टिकल्स आ रहे हैं उनको यहाँ पर बाइंड कर रहे होंगे। तो डेटा के अंदर सीधा ऐसे ही डेटा नहीं आता, डेटा के अंदर एक आर्टिकल्स होता है, उसके अंदर बेसिकली एरे होता है। तो डेटा डॉट आर्टिकल्स को हम यहाँ पर पास कर देते हैं और नीचे एक फंक्शन बना लेते हैं बाइंड डेटा आर्टिकल्स, और यहाँ पर हम अपने आर्टिकल्स को बाइंड कर रहे होंगे। तो कैसे बाइंड कर रहे होंगे? बेसिकली हमारे पास जितने भी यहाँ पर आर्टिकल्स आ रहे हैं उतने ही हमें यहाँ पर इस टेम्पलेट को बनाना है उतनी ही बार, और, और उस टेम्पलेट को बना बना के अपने इस टेम्पलेट कार्ड के कंटेनर में अपेंड करते जाना है, ठीक है। तो बेसिकली होगा क्या कि इसके आप बनाओगे क्लोन और क्लोन बना बना के आप इसके अंदर डालते जाओगे। वही वाली प्रोसेस हम यहाँ पर लिखने वाले हैं। तो हमें यहाँ पर फॉर लूप वगैरह लगाना पड़ेगा। तो उसको लगाने से पहले ऐसा करते हैं, पहले तो इस कार्ड कंटेनर को यहाँ पे गेट कर लेते हैं। तो इसके अंदर मैं एक आईडी पास कर देता हूँ, जो हो जाएगी हमारी कार्ड्स कंटेनर, और यहाँ पे हम कर लेंगे const cards container equals to document dot get element by ID, और यहाँ पे आ जाएगा कार्ड्स कंटेनर। तो हमें यहाँ पे हमारा कंटेनर मिल जाएगा। उसके बाद हमें यहाँ पर वो टेम्पलेट भी चाहिए, ये वाला टेम्पलेट, ठीक है। तो हो जाएगा कॉन्स्ट न्यूज़ टेम्पलेट या फिर news card template equals to document dot get element by ID, और यहाँ पे हमारी ये वाली आईडी डल जाएगी।
उसके बाद आ, मैं क्या करूँगा, इस कंटेनर का, ये जो कंटेनर है इसका मैं इनर HTML सेट कर दूंगा एम्प्टी। अगर ये नहीं करते हैं तो होगा क्या, बेसिकली जितनी भी बार आप बाइंड डेटा करोगे उतनी ही बार आपका कार्ड कंटेनर के अंदर बहुत सारे के सारे कार्ड डलते जाएंगे, ठीक है। तो ऊपर अगर पहले से ही सौ कार्ड डल रखे हैं और आपने दोबारा एपीआई कॉल कर दी तो उन सौ कार्ड्स के नीचे सौ कार्ड्स डल जाएंगे, ठीक है, जो आप नहीं चाहते हो। तो जब भी बाइंड डेटा कॉल हो रहा है उससे पहले मैं इसको एम्प्टी कर दे रहा हूँ कंटेनर को, और उसके बाद ही मैं इसके अंदर फॉर लूप चला रहा हूँ। तो जितने भी हमारे पास आर्टिकल्स हैं उनके अंदर मैं लगाऊंगा फॉर ईच लूप इस तरीके से, एंड then इसमें से हमने एक, एक आर्टिकल निकाला और ये वाला एनोनिमस फंक्शन यहाँ पर हमने कॉल कर दिया। मैं एक चीज़ और करूँगा यहाँ पे कि अगर मेरे आर्टिकल के अंदर मेरे आर्टिकल के अंदर इमेज नहीं आ रही है, U R L to image नहीं आ रहा है, तो मैं यहीं से रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो कि इस वाले आर्टिकल के अंदर हमारा U R L to image आ रहा है, ठीक है। तो बेसिकली जिस जिसके अंदर इमेज नहीं आ रही है, जैसे भी जैसे यहाँ पर भी U R L to image आ रहा है, लेकिन किसी किसी न्यूज़ के अंदर हो सकता है इमेज ना आए, जैसे इस वाले U R L to image में इमेज नल है, तो उस केस में मैं इस, इस, इस न्यूज़ को शो ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अदरवाइज़ हमारा यू आई थोड़ा सा वियर्ड लगता है उस केस में। तो मैं यहाँ पर जिनके अंदर इमेज है सिर्फ उनको ही शो करूँगा। उसके बाद यहाँ पर हम बनाएंगे क्लोन, तो const card clone equals to news card template dot content dot content dot clone node, और इस क्लोन नोड फंक्शन में हम डालेंगे यहाँ पे ट्रू। इसका मतलब बेसिकली होता है कि हम डीप क्लोनिंग करना चाहते हैं। इसका मतलब कि कार्ड के अंदर जितने भी एलिमेंट हैं, बेसिकली इसके अंदर जितने भी चीज़ें हैं वो सब के सब भी क्लोन हो जाने चाहिए, सिर्फ यही वाला डिव क्लोन नहीं होना चाहिए। इस डिव के अंदर जितने भी डिव्स हैं रिकर्सिवली वो सारे सारे क्लोन हो जाएंगे। अब यहाँ पर हमारा प्रॉपर क्लोन तो बन चुका है और इस क्लोन को हमें डालना है आ, अपने इस आ, कार्ड कंटेनर के अंदर, ठीक है। तो कार्ड्स कंटेनर हमने लिया, cards container dot append child, और इसके अंदर हम ये कार्ड क्लोन डाल देंगे इस तरीके से। तो हमारे जितने भी आर्टिकल्स होंगे उतने यहाँ पर क्लोन बनते जाएंगे और वो हमारे इस कंटेनर में डलते जाएंगे। इसको मैंने सेव किया तो यहाँ पर can not set property of null inner H T M L line number sixteen में कुछ इशू आ रहा है, कार्ड्स कंटेनर नहीं मिला इसको। ओह, इसको मैंने ऑटो सेव नहीं किया हुआ है। ऑटो सेव मैंने इसलिए ऑन नहीं किया हुआ है because API call होती रहती है बार बार और उसके बाद हमारा कोटा भी फिल हो जाता है बड़ी जल्दी, तो इसीलिए मैंने ऑटो सेव नहीं किया हुआ है ऑन। um, अब यहाँ पर हमारे पास लेकिन बन गए आर्टिकल्स काफ़ी सारे और सिर्फ वही आर्टिकल्स हैं जिनके अंदर इमेज है, ठीक है। इसलिए यहाँ पर आर्टिकल्स सौ नहीं दिखाई दे रहे हैं, कम आर्टिकल्स दिखाई दे रहे हैं। लेकिन ये हमारे इंडिया न्यूज़ रिलेटेड आर्टिकल्स हैं, इनके अंदर बस हमें चीज़ें डालनी है, ठीक है। तो डेटा बाइंड करना है एक्चुअली। तो कार्ड को जब आप अपेंड कर रहे हो उससे पहले ही यहाँ पर बीच में ना आ, हमें डेटा डाल देना चाहिए। तो फिल डेटा करके हम फंक्शन बनाते हैं एक फिल डेटा इन कार्ड, और इसके अंदर हम अपना कार्ड डाला करेंगे, कार्ड क्लोन, और साथ में डेटा भी डाल दिया करेंगे आर्टिकल। तो ये वाला फंक्शन मैं अलग ही बना रहा हूँ बिकॉज ऐसे सेपरेशन ऑफ कंसर्न करना ज़्यादा सही रहता है मेरे हिसाब से। तो function fill data in card, और इधर हम क्या करेंगे, अपने कार्ड क्लोन के अंदर डेटा डालेंगे धीरे धीरे करके। तो const news image equals to card clone dot query selector, और यहाँ पर हम बाय आईडी न्यूज़ इमेज निकाल लेंगे। न्यूज़ इमेज मैंने यहाँ पर आईडी दे रखी है अपनी न्यूज़ इमेज को, आम, ये रही आईडी न्यूज़ इमेज। इसके बाद इस एच थ्री को भी मैंने आईडी दे रखी है न्यूज़ टाइटल, यहाँ भी आईडी है न्यूज़ सोर्स और न्यूज़ डिस्क्रिप्शन। तो ये चारों की चारों चीज़ें हम यहाँ पे क्वेरी सिलेक्टर के थ्रू डाल देते हैं। तो उसके लिए मैं इसी लाइन को यहाँ पर चार बार रिपीट कर लूँगा और यहाँ पे जगह ये news title, news source and news description. Similarly यहाँ पे जाएगा news title, source, description. Alright, अब इसके बाद हमें यहाँ पर इस न्यूज़ इमेज के अंदर सोर्स डालना है, तो news image dot source equals to ये जो आर्टिकल मिला है ना, इस आर्टिकल के अंदर हमारे पास एक यूआरएल टू इमेज भी है, ठीक है, तो वो हमने यहाँ पर सेट कर दिया। उसके बाद हमें टाइटल सेट करना है, तो news title dot inner H T M L equals to article dot title, इस तरीके से। um, इसी के साथ यहाँ पे एक डिस्क्रिप्शन है, news description dot inner H T M L equals to article dot description. ये सब आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है। आपके कंसोल लॉग के अंदर जो आर्टिकल प्रिंट हो रहा है उसमें आपको चेक करना है। कंसोल लॉग में तो मैंने हटा दिया खैर, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हो कि क्या क्या चीज़ें आपको मिलती हैं। तो आपको मिलता है टाइटल, देन डिस्क्रिप्शन, तो ये वाली कीज़ आपको मैच करनी है, ये कभी भी चेंज नहीं होनी चाहिए। एंड देन जो सोर्स है वो मिलेगा मुझे सोर्स के अंदर एक नेम नाम है उसके अंदर, तो पहले सोर्स में जाएंगे उसके बाद नेम में जाएंगे, वहाँ से मुझे सोर्स मिलेगा। लेकिन मैं चाहता हूँ यहाँ पर एक डेट को भी दिखाना, ठीक है, तो मैं सोर्स को दिखाना चाहता हूँ साथ में डेट भी दिखाना चाहता हूँ, तो उसके लिए मैं यहाँ पर डेट को ले लूँगा। लेकिन डेट आप देखोगे यहाँ पे अजीब से फॉर्मेट में मिलती है, इसे हम कहते हैं time zone format, T Z format, ठीक है। इसमें टाइम जोन वगैरह होता है, टी एंड जी दोनों चीज़ें लिखी होती है। तो इसको आपको कन्वर्ट करना है human readable date time format के अंदर, तो उसके लिए भी हमारे पास Javascript के अंदर ऑलरेडी लाइब्रेरी बनी हुई है। तो const date equals to new date, पहले इसको हम डेट में कन्वर्ट कर लेंगे, जो डेट हमें मिलेगी आर्टिकल डॉट पब्लिश्ड एट, ठीक है, ये देखो आर्टिकल डॉट पब्लिश्ड एट, और इससे हमने डेट बना लिया अपनी और उसको हमने कन्वर्ट कर दिया to local string English US.
और जो हमारा टाइम जोन होगा इसके अंदर वो हो जाएगा एशिया जकार्ता। ये सब कहाँ से मिला? तो भाई ये सब मैं नेट पर सर्च करता हूँ, ठीक है, कि टाइम जोन की वैल्यू क्या सेट करनी है, लोकल स्ट्रिंग में क्या वैल्यू डालनी है, ये सब मैंने नेट पर सर्च किया था। तो मुझे पहले ही बार में एक स्टैक ओवरफ्लो का लिंक मिल गया था जिसके अंदर से मैंने ये कॉपी पेस्ट किया, ठीक है। तो मुझे याद नहीं रहता ये सब <laughs> ये मत समझना कि टाइम जोन की वैल्यू भैया ने कैसे याद कर रखी है, ये सब मिल जाता है यार, ठीक है। अब हम न्यूज़ सोर्स जो हमने बनाया था उसका भी inner H T M L set कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा हमारा बैकटिक, उसके बाद पहले तो यहाँ पे आएगा उस आर्टिकल का सोर्स, तो article dot source dot name, उसके बाद यहाँ पे मैं डालूँगा एक डॉट, तो डॉट को मैं लेके आऊँगा यहाँ से, ये वाला डॉट रख लेते हैं, और इस डॉट के बाद मैं डालूँगा यहाँ पे हमारी डेट, तो डेट भी ऐसे आ जाएगी जो हमने अभी ऊपर डेट बनाई थी इस तरीके से। तो यहाँ पर हमारे पूरा का पूरा बन चुका है और अब मैं इसको अगर सेव करता हूँ तो हमें यहाँ पर हमारी प्रॉपर न्यूज़ दिखाई देनी चाहिए, ठीक है। देखते हैं, तो हाँ, हमें यहाँ पर हमारी न्यूज़ दिखाई दे रही है, देख रहे हो, हमारी इमेज भी लोड हो रही है, यहाँ पे हमारा टाइटल लोड हो रहा है, ये हमारा सोर्स लोड हो रहा है, सोर्स के बाद डॉट लगाया जो हमने डॉट लगाया था, एंड then ये हमारा टाइम है, और उसके बाद नीचे डिस्क्रिप्शन भी लोड हो रहा है। तो इस तरीके से हमारी यहाँ पर न्यूज़ बन रही है, ऑलराइट। और ये यहाँ पर अच्छे से हमें दिखाई भी दे रही है। इसके ऊपर हम कार्ड पे हवर कर रहे हैं तो हमारा कार्ड सेलेक्ट भी हो रहा है, ठीक है। अब हमें इसका क्लिक भी हैंडल करना है कि जब आप इस पर क्लिक करो तो आप जहाँ पर भी ये न्यूज़ ले जाना चाहती है वहाँ पर चले जाओ। ये डेटा भी हमें मिलता है, यहाँ पर देख लो यूआरएल, ये इस मैगजीन का डेटा जहाँ से इस news A P I dot O R G ने इसको स्क्रेप किया है। तो ये वाला यूआरएल पे हमें लेके जाना है बेसिकली जब भी यूज़र क्लिक करे किसी भी न्यूज़ पे, तो वो भी बड़ा आसान है, वो हम यहीं पे हैंडल कर लेंगे। तो ये जो क्लोन है कार्ड क्लोन, इसी के अंदर हम ये चीज़ सेट कर लेते हैं यहाँ पे कि card clone dot first element child dot add event listener click. तो जब भी किसी भी एलिमेंट पर क्लिक हो तो आपको ले जाना है विंडो डॉट ओपन और article dot U R L पे जाना है। तो article dot U R L and then blank, इसका मतलब न्यू टैब। इसको हम सेव कर लेते हैं। तो आप जब भी कहीं पे भी क्लिक करोगे, सपोज करो यहाँ क्लिक करते हैं तो यहाँ पर ये इस यू आर एल पे ले जाएगा जहाँ पर ये इमेज भी दिखाई दे जाएगी आपको, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये इस वाले आर्टिकल पे ले जाएगा। तो ये हमारा ठीक से काम कर रहा है अब और हमारे आर्टिकल्स यहाँ पर चल रहे हैं, ठीक है। आ, लेकिन शुरुआत में अभी क्या हो रहा है, शुरुआत में हमें सिर्फ इंडिया वाली न्यूज़ दिखाई दे रही है, बिकॉज हमने यहाँ पर क्या किया हुआ है, Window dot add event listener जैसे ही लोड होता है तो लोड होते ही पहले आप इंडिया की न्यूज़ को यहाँ पर डाल दो। लेकिन हम सिर्फ यही नहीं चाहते हैं, हम चाहते हैं कि जब आप यहाँ पर क्लिक करो आईपीएल, फाइनेंस और पॉलिटिक्स पर तो इनके रिलेटेड न्यूज़ आए। सिमिलरली जब आप यहाँ पर सर्च करो तो आपको वो सर्च रिलेटेड न्यूज़ दिखाई दें। तो अब वो वाला काम लेकिन बहुत आसान हो गया है हमारे लिए, बिकॉज हमने जो भी कोड लिखा है वो बहुत ही मॉड्यूलर लिखा है, तो हमें बार बार कोड रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अब हमारे लिए बहुत काम आसान है। ऐसा करते हैं, सबसे पहले हम इन नैव्स को हैंडल कर लेते हैं कि जब भी इन नैव्स पर क्लिक हो तो हमें इनके रिलेटेड न्यूज़ दिखाई दें, और साथ में इन नैव्स को हमें सेलेक्ट भी करना है कि जैसे मैंने आईपीएल को सिलेक्ट किया तो आईपीएल सेलेक्ट हो जाए। जैसे आप यहाँ पर देख रहे हो हमारे डेमो के अंदर, ये हमारा डेमो वाला प्रोजेक्ट है जिसके अंदर जब मैं आईपीएल पर क्लिक करता हूँ तो आईपीएल सेलेक्ट हो जाता है इस तरीके से, ठीक है। तो इस आईपीएल को हमें एक एक्टिव क्लास देनी है जिससे हमें पता चलेगा कि ठीक है ये आईपीएल इस टाइम पे एक्टिव है। और फिर जब हम फाइनेंस पर क्लिक करेंगे तो अब फाइनेंस एक्टिव हो जाएगा और आईपीएल के ऊपर से एक्टिव क्लास हट जाएगी और फाइनेंस के ऊपर एक्टिव क्लास आ जाएगी, ठीक है। तो ये वाली चीज़ हमें यहाँ पर लगानी है। तो इसके लिए मैं आऊँगा हमारे इन लिंक्स के ऊपर, ये हमारे तीन लिंक्स हैं यहाँ पर, राइट। मैं इन लिंक्स पे आऊँगा और यहाँ पर आके मैं इनको आईडी डिफाइन कर दूँगा। आईडी इक्वल्स टू आईपीएल, इसकी आईडी हो जाएगी फाइनेंस और इसकी आईडी हो जाएगी पॉलिटिक्स। और सिमिलरली जो मैंने यहाँ पर इनको आईडी दी है ना, वही सेम मैं इनका सर्च क्वेरी भी बना दूंगा। जैसे आईपीएल की सर्च क्वेरी आईपीएल होगी, फाइनेंस की सर्च क्वेरी फाइनेंस होगी, राइट। तो मैं क्या करूँगा, ऑन क्लिक, इन सब का हम यहाँ पे ऑन क्लिक डिफाइन कर सकते हैं, ऑन क्लिक एट्रीब्यूट, एंड जब यहाँ पर क्लिक हो तो हम यहाँ पे एक फंक्शन कॉल करेंगे which is called on nav item click, और इसके अंदर मैं पास करूँगा ये पैरामीटर आईपीएल। तो ये जो आईडी है ना, यहाँ पर बेसिकली मैं आईडी पास कर दे रहा हूँ। इसको बनाने के काफ़ी सारे तरीके हो सकते हैं, लेकिन मैं ये तरीका चूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, जो सबसे आसान मुझे लग रहा है। ऑन क्लिक यहाँ पर भी एंड देन ऑन क्लिक यहाँ पर भी। आ, इसके बाद यहाँ पर मैं डाल दूँगा फाइनेंस और यहाँ पर मैं डाल दूँगा पॉलिटिका, इस तरीके से। अब ये वाला फंक्शन तो लेकिन है नहीं, तो ये वाला फंक्शन हमें बनाना पड़ेगा ऑन नेव आइटम क्लिक्ड। तो ये वाला फंक्शन हम यहाँ पर बना लेते हैं सबसे नीचे, function on nav item clicked. इसके अंदर हमें आईडी मिला करेगी। ये एक्चुअली सर्च क्वेरी भी है, आईडी कह लो सर्च क्वेरी कह लो, दोनों एक ही बात है यहाँ पर, क्योंकि ये भी आईडी भी है सर्च क्वेरी भी है। अगर आप दोनों को अलग अलग रखना चाहते हो, आईडी अलग सर्च क्वेरी अलग, तो यहाँ पर आप पास कर सकते हो एक जेसन ऑब्जेक्ट भी, जो कि आप यहाँ पर जेसन ऑब्जेक्ट को ले लोगे। बट मैं यहाँ पर दोनों को सेम बना के काम थोड़ा आसान कर रहा हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो हमें न्यूज़ फैच कर लेनी है इस आईडी से रिलेटेड। तो हमने fetch news वाला फंक्शन कॉल कर दिया। ये fetch news वाला फंक्शन क्या करेगा, ये ना सिर्फ हमारी न्यूज़ फैच करेगा बल्कि उस न्यूज़ को फैच करने के बाद डेटा को बाइंड भी कर देगा, ठीक है। तो डेटा को बाइंड करने वाला काम तो यहाँ पे हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो, मैं अभी इसे करता हूँ सेव, तो हमारी यहाँ पर न्यूज़ तो आ जाएगी। आईपीएल पे क्लिक करूँगा तो अब हमारी आईपीएल रिलेटेड न्यूज़ आनी चाहिए, बट आई नहीं, कुछ एरर आया क्या?
आई थिंक मैंने सेव नहीं किया होगा कुछ, हाँ ये सेव नहीं किया मैंने। आप जरा देखते हैं, आईपीएल पे क्लिक करेंगे, ठीक है, अब आईपीएल रिलेटेड न्यूज़ आ रही है। यहाँ पर फाइनेंस पे क्लिक करें तो फाइनेंस रिलेटेड न्यूज़ आ रही है। बस अब इनको हमें सेलेक्ट भी करना है, तो सेलेक्ट करने के लिए हमें यहाँ पर कुछ वेरिएबल्स बनाने पड़ेंगे। पहला तो जाएगा करंट सेलेक्टेड आइटम, तो const let current selected nav equals to null, ठीक है, शुरुआत में तो नल होगा, लेकिन जब आप सेलेक्ट करने जाओगे तो const nav item equals to document dot get element by ID, और यहाँ पे जो आईडी है वो ऊपर से आ रही है हमारे पास। अगर करंट सेलेक्टेड nav नल नहीं है तो क्वेश्चन मार्क लगा दिया मैंने यहाँ पे कि अगर नल नहीं है तभी उसकी क्लास लिस्ट में से रिमूव करना है एक्टिव क्लास को, class list dot remove active, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है कि जब आपने किसी नए नैव आइटम पर क्लिक किया तो पुराने वाले नैव आइटम के अंदर से एक्टिव क्लास को रिमूव कर दो, और अब करंट जो आइटम है वो बन जाएगा करंट नैव आइटम, और साथ में इस करंट सिलेक्टेड वाले नैव आइटम के अंदर आप ऐड कर दो एक्टिव क्लास। उसके बाद आप किसी और आइटम पर सेलेक्ट करोगे तो पिछले वाले में से एक्टिव क्लास जाएगी और नए वाले में एक्टिव क्लास डल जाएगी, जो कि हम चाहते हैं। लेकिन ये एक्टिव क्लास का करें क्या, सिर्फ एक्टिव क्लास बनाने से तो कुछ मतलब है नहीं। हम चाहते हैं कि जब एक्टिव क्लास बने तो उसके अंदर कुछ स्टाइलिंग भी डले उस एक्टिव क्लास रिलेटेड, राइट। तो वो स्टाइलिंग हम यहाँ पे डाल लेते हैं। तो उसके लिए हम आएंगे अपने स्टाइल के अंदर, ये रहा हमारा नैव आइटम, राइट। तो इसके नीचे मैं यहाँ पर बनाता हूँ कि डॉट नैव आइटम, और जब ये एक्टिव क्लास डली हो इनके अंदर इस तरीके से, तो इस एक्टिव क्लास के अंदर बेसिकली इनका हम कलर चेंज कर देते हैं। कलर हो जाएगा लेट्स से एक्सेंट कलर, ठीक है, सेव, और स्क्रिप्ट को भी सेव कर देते हैं। और अब ज़रा देखते हैं कि जब मैं आईपीएल पे क्लिक करूँगा तो आईपीएल मेरा यहाँ पर ब्लू हो गया। ये क्यों हो रहा है? बिकॉज अगर आप देखोगे क्लोजली इस आईपीएल क्लास को तो इसके अंदर आपको एक्टिव क्लास देखने को मिलेगी, राइट। और अब अगर मैं यहाँ पे फाइनेंस पे क्लिक करूँगा तो आप देखना कि यहाँ से एक्टिव क्लास चली जाएगी और नीचे वाले में फाइनेंस में एक्टिव क्लास आ जाएगी। देखो देखो यहाँ से एक्टिव क्लास गई और यहाँ एक्टिव क्लास आ गई, और क्योंकि इसको एक्टिव क्लास मिली हुई है तो इसी वजह से इसके अंदर जो कलर है वो यहाँ पे एक्सेंट कलर मिला हुआ है इसे। तो इस तरीके से हम यहाँ पर ये हैंडल कर पा रहे हैं। अब पॉलिटिक्स पे क्लिक किया तो पॉलिटिक्स हमारे यहाँ पे आ चुका है। अब हम इसको हैंडल कर लेते हैं फाइनली हमारे इस इनपुट टैग को। इस इनपुट को पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। तो हमारा इनपुट कहाँ पर है? इनपुट को हमने आईडी देखिए न्यूज़ इनपुट, और इस बटन को हमने आईडी नहीं दी, इसको आईडी देते हैं सर्च बटन। तो इन दोनों को पहले सेलेक्ट कर लेते हैं। तो const search button equals to document dot get element by ID search button. उसके बाद const Input search text equals to document dot get element by ID और यहाँ पर हो जाएगा सर्च बटन इस तरीके से। अब हम चाहते हैं कि जब भी इस बटन पर क्लिक हो तो search button dot add event listener, जब भी इस बटन पर क्लिक हो तो उस टाइम पे ये वाला फंक्शन चल जाना चाहिए जो हम यहाँ पे एनोनिमस फंक्शन बनाने वाले हैं। तो हम करेंगे क्या बेसिकली, सबसे पहले तो क्वेरी निकालेंगे इस इनपुट टेक्स्ट में से, ठीक है। जो सर्च टेक्स्ट है इसमें से क्वेरी बाहर निकालते हैं, तो कॉन्स्ट क्वेरी इक्वल्स टू हो जाएगी हमारी सर्च टेक्स्ट डॉट वैल्यू। उसके बाद अगर वैल्यू नहीं आई कुछ भी, अगर मान लो यूज़र ने कुछ भी नहीं लिखा और बस बटन को हिट कर दिया, तो हम कुछ नहीं चाहते करना, राइट। तो उस केस में तो रिटर्न कर देंगे कि बस यूज़र ने ऐसे ही बटन क्लिक कर दिया, उसने सर्च टेक्स्ट में कुछ भी नहीं डाला, तो उस केस में तो कुछ भी नहीं करना। अगर ऐसा नहीं है तो हम यहाँ पर न्यूज़ फेच करेंगे, तो fetch news with this query जो आई है हमारे पास, ठीक है। और जब ऐसे न्यूज़ हमारे पास फैच हो रही हो तो उस टाइम पे हम करंट सेलेक्टेड आइटम को भी नल करना चाहते हैं, बिकॉज उस टाइम पे कुछ भी नया सेलेक्टेड नहीं होगा, उस टाइम पे गलत इन्फॉर्मेशन मिलेगी अगर हमने सेलेक्ट कर दिया तो। बेसिकली मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर चलाऊँ और लेट्स से यहाँ पर मैं कुछ सर्च करता हूँ साइंस, तो मैंने यहाँ पर साइंस सर्च किया तो मुझे साइंस से रिलेटेड न्यूज़ आनी चाहिए, आई नहीं, लेकिन लेट्स से कुछ दिक्कत हुई है शायद। Add event listener null, line number 59 पे add event listener on search button document dot get element by ID. अच्छा, मैं इसको सर्च सेव करना भूल जा रहा हूँ बार बार, तो यहाँ पे हम सर्च करते हैं अब साइंस। अच्छा, यहाँ पर सर्च बटन नहीं आएगा, यहाँ पे आएगा सर्च टेक्स्ट या फिर इनपुट टेक्स्ट जो भी है। um, इधर आएगा हमारा इनपुट के अंदर मैंने आईडी नहीं दी आई थिंक, हाँ यहाँ पे आईडी नहीं दिया तो आईडी दे देते हैं, ये हो जाएगा हमारा सर्च टेक्स्ट। तो यहाँ पर search text save and then save, okay. अब यहाँ पर मैं लिखता हूँ साइंस सर्च, तो हाँ अब सर्च करा तो हमारी साइंस वाली न्यूज़ आ गई, राइट। लेकिन अब आप यहाँ पर देखो, मैंने जब फाइनेंस सेलेक्ट किया तो मुझे फाइनेंस की न्यूज़ आ रही है, लेकिन अगर मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ साइंस तो मुझे साइंस की न्यूज़ दिखाई दे रही है, राइट। लेकिन यहाँ पर तब भी फाइनेंस सेलेक्टेड है। तो मैं इसके लिए क्या करूँगा, यहाँ पर जब भी कुछ भी सर्च कर रहे हैं हम, तो हम यहाँ पर हम चाहते हैं कि जो हमारा करंट सेलेक्टेड है उसके अंदर से क्लास लिस्ट में से रिमूव हो जाए एक्टिव क्लास, ठीक है, और करंट सेलेक्टेड को हम नल कर देंगे फिर।
इस तरीके से। तो अब वो चीज़ नहीं होगी। अब जैसे मैंने फाइनेंस सेलेक्ट किया तो ठीक है, और उसके बाद मैं करता हूँ टेक्नोलॉजी और मैंने किया सर्च, तो यहाँ पर ये सिलेक्टेड नहीं है, राइट, और टेक्नोलॉजी रिलेटेड न्यूज़ आ चुकी है। और अगर मैं आईपीएल पर सेलेक्ट करता हूँ तो आईपीएल की न्यूज़ आ रही है, फाइनेंस पर क्लिक किया तो फाइनेंस की न्यूज़ आ रही है, और जब टेक्नोलॉजी को मैंने सर्च किया तो मुझे टेक्नोलॉजी की न्यूज़ आ रही है और यहाँ पर ये तीनों सिलेक्टेड नहीं है। तो इस तरीके से हमारा ये बन चुका है। एक चीज़ और इसमें रह गई है कि अगर आपको होम पे जाना है वापस, बेसिकली जो जिसमें ये पहली स्टेट थी तो उसमें ये आ नहीं पाएगा। जब मैं यहाँ पर क्लिक कर रहा हूँ, राइट, coding shuttle news पर क्लिक कर रहा हूँ, तो ये बेसिकली मैं चाहता हूँ कि जब यहाँ पर क्लिक हो तो ये रिलोड हो जाए। तो अगर ऐसा करना है तो एक काम करते हैं, यहाँ पर इस पर क्लिक करने पर रिलोड फंक्शन को हम कॉल करा देते हैं, जो विंडो लोकेशन का रिलोड फंक्शन होता है। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा कि ये जो ए हमने यहाँ पे बनाया है ना, इसका ऑन क्लिक मेथड हम यहाँ पे डिफाइन कर देंगे, on click equals to reload. और ये रिलोड वाला मेथड फिर हमें यहाँ पे बनाना होगा। लेट्स यहाँ बना लेते हैं फंक्शन रिलोड, और इसमें क्या करना है, window dot location dot reload, इस तरीके से। और इसको भी सेव कर लेते हैं। तो आप देखोगे जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये रिलोड हो जाया करेगा। तो अगर मैंने पॉलिटिक्स सेलेक्ट किया हुआ है तो पॉलिटिक्स की न्यूज़ आ रही है, लेकिन जब मैं इस पर क्लिक करूँगा वापस तो ये रिलोड होकर पहली वाली स्टेट पर चले जाया करेगा, ठीक है। तो अब हमारा फाइनली ये बन चुका है। इन पर जब भी आप क्लिक करोगे तो ये अपनी न्यूज़ वाले आर्टिकल्स पर चले जाया करेंगे, और हम इन नए आइटम्स पर भी क्लिक कर सकते हैं, और साथ में हम इसके अंदर सर्च भी कर सकते हैं अपने कस्टम रिजल्ट्स को। जैसे कि अगर मैं करता हूँ यहाँ पर इलॉन मस्क, तो हमें यहाँ पर इलॉन मस्क की न्यूज़ दिखाई देंगी, ठीक है। विराट कोहली, तो विराट कोहली की न्यूज़ आ रही है इस तरीके से, ठीक है।